नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 फरवरी से 21 फरवरी तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, इन नौ दिनों के अंदर में आपके किस्मत में होने वाला है आठ भयानक चमत्कार। जी हाँ दोस्तों, अब आपके जीवन ही बदल जाएगा। दोस्तों, आपके जीवन काल में भगवान बनकर आ रहे हैं यह दो लोग। जी हाँ दोस्तों, और आपके जीवन काल में यूं कहे कि अब आपके रुके हुए जिंदगी में कई प्रकार के चमत्कार होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और अब आपके जीवन काल से सभी प्रकार के परेशानियों का अंत होने वाला है, क्योंकि दोस्तों यह समय भगवान बनकर यूं कहे कि स्वयं भगवान का भेजा हुआ यह दो लोग आपको ऐसे तरक्कियों पर लेकर जाने वाले हैं
जिनसे दोस्तों अब आपको गरीबी का मुंह देखना नामुमकिन हो जाएगा। आप उन बुलंदियों को छू लेंगे जो आप कभी सपने में भी नहीं सोचे थे, और अब आपके दुश्मन भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि दोस्तों यह जो दो व्यक्ति हैं स्वयं ईश्वर के अनुसार ही भेजे गए दिव्य शक्ति होंगे। भगवान का भेजे गए दो ऐसे लोग होंगे जो कि आपको अब तरक्की पर तरक्की मिलेंगे, जिससे दोस्तों सभी लोग आपके लिए वाह वाह करेंगे। यूं कहें कि दोस्तों आपको उन बुलंदियों को देखकर लोग आपसे दिलचस्पी रखेंगे। वो मन में सोचेंगे कि इससे हमें मित्रता रखनी है, क्योंकि हमें यह आगे चलकर काम देगा। आप उन सभी के लिए एक मसीहा बन जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, इसलिए दोस्तों इस समय आपका भी कर्तव्य होता है, इस समय आपका भी दायित्व होता है कि इतने बड़े मौके जब आपके पास हो, जब आपके हाथ में हो, तो दोस्तों यह समय आप कोई भी गड़बड़ी बिल्कुल ही ना करें। आप अपना कदम फूक फूक कर रखें। ऐसा मत सोचना कि इन तरक्की को देखकर आपके दुश्मन चुप बैठेंगे। जी हाँ दोस्तों, वह कुछ न कुछ तो तकरीब जरूर खोजते होंगे कि आखिर इसने इतने कम समय में क्या वरदान, क्या तकरीब अपनाई है जिससे यह इतनी बड़ी कामयाबी प्राप्त कर ली है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि जो व्यक्ति दूसरे के तरक्की को देखकर जलता है वह सहन नहीं कर सकता, वह कभी भी आगे बढ़ नहीं सकता है। इस बात का आप अवश्य ध्यान रखें। तो इसीलिए दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से अंत तक जरूर देखें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं कि इन दिनों में आपको किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे, तो दोस्तों अंत तक जरूर देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो भी भगवान भोलेनाथ के सच्चे भक्त हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, एक लाइक अभी जरूर प्रदान करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय महाकाल जरूर लिखें, जिससे कि महाकाल का आशीर्वाद आपके घर और आपके परिवार में सदा कृपा बरसाते रहे। आइए दोस्तों बात करते हैं कि भगवान का भेजा हुआ यह दो लोग आपके किस्मत को कैसे बदल कर रख देंगे।
आपके जीवन काल से कैसे परेशानियों का अंत कर देंगे, आप कैसे उन बुलंदियों को छू लेंगे जिसे लोग वाह वाह करेंगे। जी हाँ दोस्तों दोस्तों इन दिनों में आपको समय के अनुसार अपनी दिनचर्या और गतिविधियों में लचीलापन लाना जरूरी है तथा अपनी बेहतर कार्यप्रणाली की वजह से लोगों के समक्ष प्रशंसा का पात्र भी बनेंगे। आपको किसी लोगों द्वारा कोई महत्वपूर्ण सूचनाएं मिलेंगे जो कि आपके लिए बहुत ही फायदे रहेंगे। वो दोस्तों जो सूचना मिल सकते हैं वो भगवान का दिया हुआ एक वरदान होगा, जो कि आपको इन दिनों में कारोबारी स्थिति में सुधार भी आएगा। तो आपको अपनी मेहनत और योग्यता के अनुसार परिणाम भी मिलेंगे। दोस्तों दाम्पत्य जीवन से संबंधित समस्या का आपसी सामंजस्य द्वारा अवश्य समस्या का समाधान मिलेगा। प्रेम प्रसंगों में भी नजदीकियां बढ़ेगी। गृह स्थिति आपके लिए कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि बना रही है। आप अपने कार्य में जितनी अधिक मेहनत करेंगे उसके अनुरूप आपको शानदार परिणाम हासिल होंगे। विद्यार्थियों को भी अपनी शिक्षा संबंधित किसी भी समस्या का समाधान मिलेगा। दोस्तों आपको इन तरक्कियों देखकर बाहरी लोग आपके जलन की भावना से कुछ भी कर सकते हैं, इसलिए बाहरी लोगों का हस्तक्षेप अपने व्यक्तिगत मामलों में ना होने दें, वरना घर का सुखद माहौल में भी हल्की फुल्की नोकझोंक उत्पन्न हो सकती है। आप अपने विवेक व समझदारी द्वारा किसी भी मसले को समाधान पाने में समक्ष रहेंगे। व्यवसाय में नई संभावना सामने आएगी। अपने काम करने के तरीके के बारे में दूसरों को न बताएं, कोई आपकी नकल कर सकता है। सरकारी सेवारत लोगों को आज कोई महत्वपूर्ण कार्यभार मिल सकता है। घर परिवार की व्यवस्था मधुर बनी रहेगी। प्रेमी प्रेमिकाओं को मुलाकात के अवसर भी मिलेंगे। महिला वर्ग को अपने स्वास्थ्य के प्रति विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है, क्योंकि किसी प्रकार की इन्फेक्शन होने की आशंका बन रही है। दोस्तों आप यदि जमीन जायदाद वाले लोग हैं तो प्रॉपर्टी या अन्य कोई मसला चल रहा है तो किसी मध्यस्थता से हल होने की पूरी संभावना है। संतान के शिक्षा या करियर संबंधी कोई शुभ सूचना मिलने से बहुत अधिक राहत महसूस होगी। अपनी मेहनत और योग्यता पर विश्वास रखना आपको सफलता देगा। इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी रखने की जरूरत है। आप बहुत अधिक भावुक रहने जैसी कमजोरी पर काबू पाएं, वरना कुछ लोग आपकी इस कमजोरी का फायदा भी उठा सकता है। इस समय अपने मनपसंद कार्य में जरूर व्यतीत करें। धार्मिक तथा सामाजिक संस्था के सहयोग में अपना समय व्यतीत करने से आपको आत्मिक व मानसिक शांति भी महसूस होगी। समाज में भी आपका मान सम्मान व रुतबा रहेगा। आपका इस समय गृह गोचर अत्यधिक शुभ है। घर के किसी अविवाहित सदस्य की विवाह संबंधित अनुकूल रिश्ता आ सकता है। इनके साथ साथ अपने ऊपर ज्यादा जिम्मेदारी और कार्यभार लेने से परेशान भी आ सकते हैं, इसलिए सावधान रहें। बेहतर होगा कि अपनी क्षमता के अनुसार ही किसी को मदद करें। कभी-कभी आप अपना धैर्य खो देने की वजह से किसी विवाद में भी पड़ सकते हैं। दोस्तों आपके तरीके के पीछे सिर्फ वो दो लोगों का हाथ होंगे जो आपको इन दिनों में अनेक प्रकार के अनेक कामों में आपको हाथ बटा रहे हैं, जिससे आपको अब आपके घर में परिवार में खुशहाली वातावरण रहने लगा है। इसलिए दोस्तों अब आप घबराएं नहीं, क्योंकि भगवान का दूत अब आपके परछाई बनकर हर एक मोड़ पे खड़े होंगे।
पारिवारिक सदस्यों का भी सहयोग मिलेगा और आप जितनी मेहनत करेंगे भाग भी उतना ही आपका सहयोग करेगा। कोई रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा हासिल करने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। दोस्तों, आपको इन दिनों में थोड़ी सी सावधानी आपको कई परेशानियों से बचाएगा और युवाओं को किसी व्यवसाय संबंधी लाभदायक जानकारियां भी मिलेगी। दोस्तों, आप अपने व्यक्तिगत तथा व्यावसायिक कार्यों में जितनी मेहनत करेंगे उतनी आपको रिजल्ट भी हासिल होंगे। घर में कोई धार्मिक गतिविधियां संबंधी योजना भी बनेगी। युवाओं को अपने किसी समस्या का समाधान या दो लोगों से ही मिलेगा, इसलिए आप ईमानदारी से सभी काम करें, आपको अवश्य सफलता मिलेंगे। वहीं बात करते हैं आपके लव लाइफ के बारे में। पति पत्नी के बीच भावनात्मक मधुर बनी रहेगी। किसी विपरीत लिंगी मित्र के मिलने से मन प्रफुल्लित रहेगा। दाम्पत्य जीवन में उचित सामंजस्य बना रहेगा। प्रेम संबंधों को भी विवाह में परिणत होने के अवसर प्राप्त होंगे। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो वर्तमान मौसम की वजह से आवश्यक सावधानियां जरूर बरतें तथा अपने दिनचर्या व खान पान को भी समेत रखना आवश्यक है। वर्तमान मौसम की वजह से स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है, इसलिए अपने स्वास्थ्य पर अधिक ध्यान दें। इसमें आपके जोड़ों व नसों में दर्द जैसी समस्या रहेगी। योगा और व्यायाम पर भी समय व्यतीत करें। इसमें खांसी और जुकाम की समस्या रह सकती है, इसलिए अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दें। दोस्तों, बात करते हैं आपके उपाय के बारे में।
दोस्तों, सावन मास के दौरान भगवान शिव को पंचामृत चढ़ाकर रुद्राभिषेक करने से मन और शरीर को शांति मिलती है। सावन के महीने में व्रत रखना काफी शुभ माना जाता है। व्रत रखना सेहत के लिए भी काफी फायदेमंद माना जाता है। इस महीने में महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना काफी शुभ माना जाता है और भक्तों को सभी इच्छा पूर्ण होते हैं।
दोस्तों, बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग नीला है और भाग्यशाली अंक छह है। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।